स्पीक द ट्रूथ, जाके सबको बोलो तुम क्या हो, हमारा रिश्ता क्या था और क्या है।
मैं उस रिश्ते पर आऊंगा, मैं आरोपों पर, पर ही आऊंगा, बट पहले रिश्ते पर आते हैं।
जी।
आप अपने और सुशांत के रिश्ते के बारे में हमें बताइए, कब मिले, कैसे मिले, ये रिलेशनशिप शुरू कैसे हुई?
तो सुशांत और मैं, अ, काफ़ी साल से दोस्त हैं। अ, हम लोग 2013 में यशराज स्टूडियोज में मिले थे। मेरी पहली फिल्म रिलीज हो चुकी थी और उनकी फिल्म, अ, काईपोचे रिलीज होने को थी या बस हुई थी और वो वाई आर एफ आ रहे थे, न्यू टैलेंट बने थे। We had the same, uh, manager उस वक्त भी, और, uh, हम लोग वाई आर एफ के, uh, जिम में इंट्रोड्यूस हुए और फिर कभी-कभी यहाँ वहाँ, अम, अवार्ड शोज पे मिलना जुलना होता था। हम लोग काफ़ी अच्छे दोस्त थे, अ, चाहे साल में एक बार भी मिलते हों, पर पूरी बात करते थे कि कैसा है सब कुछ, पूरी मतलब सारी अपनी प्रॉब्लम्स भी शेयर कर लेते थे उसी दौरान। अ, मुझे अच्छा लगता था तभी भी और लगता था कि यार लेकिन कुछ, कुछ अलग है, कुछ अलग किस्म का लड़का है, इस, इसके साथ ना बैठ के बात करनी पड़ेगी, पूरी बात करनी पड़ेगी। और, अ, फिर अप्रैल 2019, अ, थर्टीन्थ अप्रैल, अ, सुशांत और मैं, अ, रोहिणी अय्यर जी की पार्टी पे मिले। अ, वहाँ से हमारा रिश्ता फिर, अ, एक्चुअली शुरू हुआ। और, अ, प्यार तो सुशांत ने तो बोला उसको एक ही दिन में हो गया, पर मैंने एक्चुअली बोला था कि 2-3 महीने <laughs> दो मुझे, मैं बताती हूँ। ये आई लव यू जो वर्ड है बहुत बड़ा वर्ड है और, अ, मुझे क्या पता था कि इस आई लव यू वर्ड की सज़ा, अ, मुझे अब तक इस तरह काटनी पड़ेगी।
आप और सुशांत एक दूसरे से मिलने लगे, आ, आप कुछ महीनों बाद उनके साथ रहने भी लगी, you became his partner. ये बताइए, this was a romance therefore from April 2019 धीरे धीरे बढ़ता गया और eventually you moved in with him, आप उनके घर रहने लगी। You saw this as a long term relationship, आपने देखी थी कि इसमें लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है, एक दिन मैं शादी करूंगी, किस तरह से आप देख रही थी ये रिलेशनशिप?
अ, तो सुशांत और मेरा एक, अ, रनिंग पर्सनल एनेक्डोट मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि, अ, हमने कभी ऐसे फॉर्मली शादी की बात नहीं की। ऑफ कोर्स लॉन्ग टर्म, अ, अब तो लग रहा है कि दूसरे जन्म तक भी चलेगा। अम, एक बात मैं ज़रूर करती थी कि मुझे एक छोटा सुशांत चाहिए।
उसी की तरह उसी के फेस का एक छोटा सुशी। और ये हमारा एक रनिंग जोक था, जो ऑब्वियसली जोक भी नहीं, एज अ कपल हम लोग डिस्कस करते थे। इससे इससे आपको पता चलेगा कि हमारा किस तरीके का रिलेशनशिप था।
What attracted you to Sushant?
What didn't? <laughs> Um, he was uh, the most honest uh, human being I met. उनके सामने आप you know you become more you. उनसे मिलकर मैं अपने आप से मिली और uh, उन्होंने मुझे जिस uh, जिस वे में uh, जिस नज़र से देखा, जिस uh, प्यार से देखा, उस नज़र से मैं अपनी नज़रों में ऊपर हो गई। और uh, हमारा रिलेशनशिप एक्चुअली हम लोग, हमारी जो फ्रेंडशिप थी, that was the basis of our relationship, the trust and the honesty, the understanding कि uh, दूसरा बंदा आपको पूरी तरह समझता है, चाहे आप लो हो, हाई हो, uh, ये हो वो हो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
How did things then go so wrong? क्या, कहाँ आज की तरह क्या हुआ कि ये जो रिलेशनशिप, जो फ्रेंडशिप आप कहती हैं, लव जिसे आप कहती हैं, क्या हुआ कि धीरे धीरे या जून 2020 तक, जून 8 की मैं आपको स्पेसिफिकली बात करता हूं, क्या हुआ? आपको घर क्यों छोड़ना पड़ा? आप दिसंबर से उनके साथ रह रही थी, लेकिन जून 8 2020 आप सुशांत का घर छोड़ती है, क्यों?
तो मई मिड ऑनवर्ड सुशांत कूर्ग, जो कि साउथ इंडिया में एक टाउन है, वहां शिफ्ट होने की।